नेक्स्ट कोशन है इस वर्ड में से आपको चार लेटर चूज करके कितने तरीके के आप नए नए वर्ड बना सकते हैं वो काउंटिंग आपको करनी है इसको बनाने के पहले बेसिक लेबल का कोशन पढ़ना इसलिए इंपोर्टेंट है क्योंकि इस कोशन को देखते हैं ही जो फर्स टाइम इस कोशन को बना रहे है उनका सबसे पहला एंसर यह होता है कि वो टोटल नमबर अफ लेटर को काउंट कर लेते हैं जो कि 11 दिखर आपको सबसे फॉस्ट वर्ड में अब उस 11 में से किसी भी 4 लेटर को सलेक्ट करके उनका एंसर आजाता है 11 P 4 तो यह बिल्कुल गलत एंसर है और क्यों गलत है और क्या खास बात है कि इसमें कौन से काउंटिंग मिस हो गया है या कौन सा काउंटिंग रिपीट हो गया है उसी को समझने के लिए आपको पहले basic level के questions पर ध्यान देना होगा जो इस तरह के question के pattern पर है खास बात इसमें सिर्फ इतना है इस mathematics में सारे letters अगर different होते हैं तो यह answer बिल्कुल correct था लेकिन इस question में सारे letter different नहीं है बहुत सारे letter हैं जो repeat कर रहे हैं जैसे M नाम का A नाम का आपने अगर 11P4 ले लिया तो यह बहुत बड़ा mistake हो चुका है यहां से answer तो बिल्कुल नहीं आने वाला है और क्यों नहीं आने वाला है इस question के concept को समझने के लिए हमें basic question समझना बहुत ज़्यादा important है तो मैंने एक छोटा सा example लिया a b c d e 5 letter आपके सामने है और इसमें से अगर आपको बोला जाए कि इसी भी दो letter को चूच करके आपको word बनाने हैं तो दो letter के आप कितने word बना सकते हो तो आपको box में कितने प्लेस दिख रहे होंगे दो पहले box को आप कितने तरीके से भी कर सकते हो पाई दूसरे box को कितने तरीके से बढ़ सकते हैं क्योंकि कोशन में कहीं mention नहीं है repetition are allowed तो टोटल 20 वाट बनने वाले हैं एक और तरीका इसको बनाने का वह मैंने आपको पर्मूटेशन वाले definition में समझाया था आउट फाइटर इस टोटल नंबर अरेंडमेंट तो एंसर तो आ चुका है बढ़ हमें एंसर से नहीं मतलब है अभी हमें चार दो लेटर को सेलेट करके आपने अरेंज कर डाला लेकिंग मैंने आपको डिफिनेशन में यह भी समझा रखा है कि पर्मूटेशन एक तो लेटर इन पर्मूट बैट तो लेटर इन और मैंने आपको बता भी रखा था और इसी तरीके से यह हुआ है और जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो यह नंबर भी आपको दिखेगा तो यहां पर 20 तो तो तीनों तरीके से आ चुका है लेकिन सबसे कंविनेंट मिथट यह है इसलिए क्योंकि जब केस वाइट करना होता है मतलब कोस्टें में डिपरेंट टाइप के केस होने लगते हैं तो सबसे बेस्ट मिथट है को सॉल्व करने का यह कि सबसे पहले आप स यहां पर करते हो तो यह है वह कि यहां पर हो रही है तो अब तो यह 20 आपको पता चला जब यहां पर एक भी लेटर रिपीट नहीं हो रहा है क्लियर लेकिन इस से में यह नाम के दो हैं डी नाम के दो लेटर रिपीट हो रहे हैं लेकिन यह वी जो है वो बिल्कुल अकेला है है तो पांच लेटर और कोश्चन आपके लिए यह है कि इसमें से फिर से दो लेटर सेलेक्ट करके कि वर्ड आप बना सकते हो तो प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं क्योंकि छोट सकते हो भी है ठीक इसी तरह आपने एक के साथ जितने पॉसिबल अर्यमेंट है वह कर डाले अब की बाड़ी के साथ एक आर्यमेंट आप नहीं करेंगे तुकि पीछे क्यों बढ़ने से कोई फाइदा है नहीं वह और रेडिया आप काउंट कर चुके हो तो बी के साथ डी क प्रैक्टिकली नहीं किया जा सकता चोटे कोशन और प्रैक्टिकली करके साथे कॉंसेप्ट को समझा जा सकता है तो एक डिफ्रेंट वर्ड बनेंगे यह तो आप स्योर हो चुके हो इसको अगर फॉर्मूला से आपने बनाया और आपने पांच में से किसी भी दो लेटर को सेलेक्ट कर लिया तो यहां तो आंसर आपको कंपर में कि 20 आता होगा ठीक है तो 20 तो बिल्कुल भी आंसर नहीं है यानिकि इस मिखड़ से आप बलती कर रहे हैं लेकिन कुछ लोग यह बोलते हैं कि हाँ दो रिपीटिशन भी तो हो सकता है तो ठीक है रिपीटिशन जो द जो रिपीटिशन थोड़ी हो रहा था जो आप तो इसको डरेक्ली या यूज करके नहीं बना सकते तो अब आप आते ही कि इसको बनाना कैसे हो तो यह वह एक्ट्वार प्रोसेस जिस प्रोसेस आपको ऐसे बनाने हैं पांच लेटर्स हैं और इसमें से दो लेटर आपको सेलेक्ट करने तो पहला केस यह हो सकता है कि आपने जो दो लेटर हाथ में उठाया यह दो लेटर आपस में रिपीट होता होगा उसको मैंने केस वन में बोला है when two letters are same मतलब जो भी दो लेटर आपने pick किया है वो दोनों same है तो word पर ध्यान दो मैंने क्या बोला जो दो लेटर आपने pick किया pick मतलब select करना तो ऐसे question को बनाना हो तो सबसे पहले आप selection करो कि कितने तरीके से आप select कर सकते हो तो आपने एक तरीका क्या बोला दो लेटर सेम हो तो दो लेटर सेम हो तो वो selection कैसा कैसा हो सकता है या तो आपके हाथ में AA आएगा या फिर आपके हाथ में D और D नाम का लेटर आएगा तो पुल मिला के दो तरह के different repeat वाले structure दिख रहे हैं लेटर दिख रहे हैं तो इस दो में से किसी भी एक group को आप select कर लोगे तो आपके हाथ में अपने आप दो लेटर आ चुका है अब इस दो लेटर को arrange कर दो into factorial two times और चुकि ये दोनों लेटर बिल्कुल सेम है तो factorial two से divide भी कर दो ताकि वो repetition वाला counting कर जाया है तो ये है actual process और जब आपने इसको solve किया तो ये answer आया है कितना two तो ये तो हुआ case one की बाद अब case two when two letters are different डोनों letters अगर different हो तो different आपको कितना दिख रहा है कितने तरह के different letters वाले photo आपको दिख रहा है एक A नाम का photo दिख रहा है एक B नाम का और एक D नाम का तो तीनों different होने के साथ साथ आप कैसे इसको पहले select करोगे एक दो तीन तीन में से आपको हाथ में सिर्फ दो उठाना है तो आप सबसे पहले select करो out of three letters you have to select two letters and then permute that two letters जो भी दो लेटर आपके हाथ में आया है इसको कितने तरीके से आप arrange कर सकते हो factorial two times तीन लेटर में से दो दो लेटर को चुनने के कितने तरीके एक दो तीन यही व यह भी factorial two times यह भी factorial two times इसलिए यहां multiply किया गया है factorial two times तो यह total arrangement कितने दिखेंगे आपको 3C2 का मतलब 3 और factorial two total six arrangement आपको यह वो छे arrangement दिख रहे हैं जहां पर एक भी letter में repetition नहीं हो रहा है और यह जो दो लेटर था यह यह वाला दो लेटर है और यह letter है जहां पर repetition हो रहा है तो total number of arrangement आपको कितना दिख रहा है इस दो और इस six को add कर दिजिए वो ही answer कितना जाएगा एक तो यह है बनाने का actual process और अब इसी process के through हम लोग इस questions को बनाने वाले हैं आपको सरफ यह सोचना है कि इस तरह के word में वो case कौन से होते होंगे पूरे question का key point यही है कि आप case decide कर आपका है mathematics इस mathematics वर्ड को मैंने यहां पर लिखा और total number of letters कितने दिख रहे हैं 11 और इस 11 को जो आपने धूंड़ा कि कौन-कौन से कितने बार repeat हो रहे हैं तो सबसे पहला कम आपको यहीं करना है जो यहां पर लिखा हुआ है यहां पर आप count करोगे तो एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा वही ग्यार लेटर्स यहां पर थें तो grouping तो आपने कर लिया अब इस grouping के बार आपको सिर्फ यह सोचना है कि यह जो चार लेटर हैं यह चार लेटर वाले जो भी word बनने वाले हैं यह word कैसा कैसा दिखता होगा वो चार जो फोटो ह है वो चार पोटो किस तरह का दिखता होगा वही सोच कर आपको केस बनाने हैं कि कितने तरीके केस आप बना सकते हो इतने तरह के बनेंगे सबसे पहला केस है कि आपको जो चारो जो भी चार लेटर हाथ में आने वाले हैं यह चारो बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट फोटो वाले होंगे ठीक है उसके बाद सेकेंड केस क्या है तो यह चार लेटर हाथ में उसमें दो लेटर एक तरह का होगा या तो वह सकता है या तो टी टी और जब मालो कि यह हो गया वह लेटर वह दो अरिफरेंट तो अधर टु लेटर हैं वह इन दोनों में से कोई एक होगा तो जैसे कि एक MM तो दूसरा वाला AA एक MM तो दूसरा वाला PT इस तरह का अरिजमेंट आपके हाथ में आएगा वह जो चार लेटर होंगे उसके बाद तीसरा टाइप क्या है तू सेम उफ वन टाइप एंड अधर तू आर डिफरेंट मतलब जो भी चार लेटर आपने सवेट किया इसमें से दो लेटर जो है वह एक तरह का फोटो वाला होगा मतलब वह इस ग्रुप में से कोई एक होने का मतलब दो लेटर आपने और डिफरेंट कर लिया है और जो पह्रावाला केस किया है all four letters are distinct distinct मतलब different चारों लेटर अगर different हैं तो कितने different photo आपको दिख रहा है एक दो तीन चार पांच छे साथ 8 तरह के photo आपको दिख रहे हैं आठ तरह के different letters आपके सामने है इस आठ में से आपने किसी भी चार को हैं और इस चार्ड लेटर को आपको आर्रेंज करना है तो कितने टाइम कर सकते हो और चूकि यह चारों डिफ्रेंट थे तो आप ऐसा भी कर सकते थे डारेक्ट एक्ट फोर भी करते तो भी यह वाला आजाता दूनों तो अभी हम लोग इस प्रोसेस से बना रहे हैं कैने का मतलब कि सबसे पहले मैं इससे सेलेक्ट कर रहा हूं चार लेटर को कितने तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हो और फिर उस चारों को अरेंज कर दो अगर इस अरेंजमेंट में बढ़ा है तो यह नमबर दिल रहा होगा आपको इसको आपने काट दिया है और यहां पर इसे हमने काट दिया और जो आप इस पूरे calculation को solve करेंगे तो ये number आपको दिख रहा होगा 1, 6, 8, 0 Case 2 में क्या दिखावा है 2 same of one type and other two letter are same of other type मतलब जो दो letter है इनमें से जो दो letter आप स्रेक करेंगे वो एक जैसा दिखता होगा और जो other two होगा वो भी एक जैसा दिखता होगा लेकिन पहले वाले दो की जैसा नहीं दिखता होगा मतलब इसका photo कुछ ऐसा दिखता होगा या तो mm तो दूसरा वाले letter AA होता होगा या फिर mm और दूसरा letter TT होगा या फिर AA और दूसरा letter TT होगा तो इस तरह के आपको arrangement डिखेंगे और ये भी आपस में जितने तरीके से अरेज हो सकते हैं वो total तरीका आपको निकालना है तो इसे निकालने के लिए best method है कि आप सबसे पहले selection पर ध्यान दीजिए कि आप select कहां से कर सकते हैं अब combination पर तो दो लेटर और सेम टाइप और जो अधर लेटर है वह भी सेम एक ही जैसे होने चाहिए तो क्या यह इस ग्रूप में से कर पाएंगे क्या इस ग्रूप में जितने ही लेटर है वह सारे लेटर single counting में तो इनको select करके आप इस case को तो पूरा नहीं कर सकते हैं तो आपको इस criteria आपको पूरा करने के लिए यहां से selection करना होगा क्योंकि यहीं वह तीन लेटर ऐसे हैं जो तूटू counting में हैं तो out of three group you have to select any two group at a time अगर आपने तीन ग्रूप में से किसी भी दो ग्रूप को select कर लिया तो आपके हाथ में automatically चार लेटर आ चुके हैं और वो चारों लेटर कैसे दिखेंगे दो लेटर एक जैसा दिखेगा और अगला दो लेटर अलग तरीके का दिखेगा लेकिन यह दुनों सेम होगा यह द को हटाया करते हैं तो इसमें रिपीटिशन कैसा दिख रहा है दो लेटर एक जैसा दिख रहा है तो तरीके का दिख रहा है तो उसको भी टूप से डिवाइट करके actual counting पर पहुंच तो जब आपने इसको solve किया तो यह नमर आपको दिखेगा 18 तोटल 18 नयने वर्ट बनेंग और इसको बनाना होगा तो आप कैसे बनाएंगे सबसे पहले जो डो सेम लेटर थे सेम टाइप के थे उनका अपने इसमें कर लिया तो तीन गृप में से किसी एक गृप को आप स्यल्यक कर लीजेगा तो यह आधा दो संटेंस है सोरु वाला यहां तक यह क्रैटरिया पूर जब एक गुरूप आपने सेलेक्ट कर लिया तो एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ नए नए फोटो आपको दिखेंगे जो इस वाले फोटो से बिल्कुल डिफरेंट होंगे तो आउट आप सेवें यू है तो जैस्ट सेलेक्ट टू लेकर टाइम यह जो लिखावा दिख तो उन चारों को आप अषा इस एक होगा है तो आपने क्या क्ने से टुल करदकर पहुंच व और अब इसको आपको सॉल्व करना है तो जब आपने इसे सॉल्व किया तो यह नमबर आपको दिख रहा होगा 21 x 63 और 63 को 12 से मुटिप्लाइब किया तो 756 और अब आपके पास तीनों केस का डिफरेंट एंसर मौजूद है और तरह के न्यूव वर्ड आप बना सकते हो तो टोटल नमबर अफ अडेंज में तो आपको बनाने थे इस कोशन में वह कितना हो जाएगा 1680 1680 और प्लस में यह 18 और प्लस में आपने क्या किया 75 756 और जब आपने इसको एट किया तो यह नवर्ड बन जाएगा 252454 इस यूर एंसर नेक्स वर्ड है एक्जामिनेशन इस एक्जामिनेशन पर भी बिल्कुल सेम क्रैटिरिया अप्लाई करना है और जब आप इस वर् आपको इस वाले वर्ड में दिख रहा था ऐसे आपको ग्रूप दिख रहे हैं और बाकि पांच है जो सिंगल है तो यह बिल्कुल सेम कोशन है मैथमेटिक्स के जैसा बस लेटर डिफ्रेंट है एक्जैपली दोनों का ग्रूपिंग बिल्कुल सेम है तो आप समझ पाड़ यह सिर्फ और सिर्फ आपके प्रैक्टिस के लिए आप इसे प्रैक्टिस करके देख लो एंसर बिल्कुल यही आना है और नेक्स्ट इस प्रपोर्च्ट तो ये है वह सब्सेट पहले का है वर्च बित फॉर डिश्टिंक्ट लेकर से या से एक दो तीन चार पांच छे चै अलग अलग तरह के लेटर्स यूज किये गए हैं इस वाले वर्ट में इन छेवों में से किसी भी चार्ड को आपने सेलेक्ट किया सिक्स सी फोर तरीकों से और इन चारों को आपने पर्म्यूट कर दिया इन फैक्टोरियल फोर टाइम सेलेक्ट कर रहा है तो बाकी बचा वो लेटर तो सिंगल टाइम सी होगा ना क्योंकि चारी लेटर सेलेक्ट करने आपको words with a letter repeating thrice तो वो सेलेक्टन तो आप सेलेक्ट इसमें से कर सकते हैं तो इस पूरे ग्रूप को आपने उठा लिया मतलब एक ही ऐसा ग्रूप है और उस ग्रूप में से सभी को एक ही ग्रूप को उठाने के कितना तरीके 1C1 लेकिन इस 1 सेलेक्टन में आपके हाथ में 3 लेटर इस सामने 3 लेटर हैं क्योंकि आपने ग्रूप में से पूरे और इस 5 में से किसी एक को उठाया था तो इनको आप 4 टाइंस चार्व और इस पर टाइमस में यह ग्रूप ऐसे लेटर वा नहीं वार डिपीट हो रहा था तो इनको फैक्टोरियल 3 से डिवाइड करना मत भूं तो कैल्कुलेशन हम लोग लास्ट में करेंगे पहले केस को समझ लें और अरेंग्मेंट हम लोग लिख लें तो थर्ड केस जो है इस केस में क्या लिखा हुआ है तू सेम ऑफ वन टाइप एंड तू सेम अधर टाइप कहने का मतलब इस तीन ग्रूप में से किसी भी दो को इप्लाई कर दिया अभ यहां जो चार टेटर आपके हाथ में आ चुके हैं वह चार्ट डिखता कैसा होगा ऐसा दिखता होगा अगर आपने इसमें से दो लिए उपटे लिए और यहां तो यह जो आरेंग्मेंट है आपको लगब फोटो ऐसे दिख रहे होंगे लेकिन इस तो यह है आपका actual process actual County और लास्ट केश क्या लिखा वाइब होगा दो डो लेटर रिपीट होंगे वह किस ग्रूप में से इनमें से इनमें से या फिर इनमें से तो इस तीन में से किसी एक को भी आपने सेलेक्ट किया मतलब 3C1 यह जो वन आपने लिखा है यह एक्ष्ली में 2 लेटर आपके हाथ में आचुका है क्योंकि आपने इसी केस को पूड़ा करने के लिए अपैंचे अभला अब जो लेटर हाथ तो आप में आ चुके हैं तो जो बच गए दो लेटर वह डिफरेंट होंगे तो मान लो कि अगर आपने इसको इसको किया तो इस पीपी को सेलेट करने के बाद कितने तरह के अलग लग फोटो बच गए एक दो तीन चार और पांच और अगर आपने यह स्रेक्ट किया होता तो कि यहांपर एक्टले में दो लेटर सेलेक्ट हुए हैं तो दो लेटर यहां पर तो बिलाकर होगे चार लेटर तो अब इस सेलेक्शन को अर्एंज कर दिए मतलब इस सब्हुंप करना कितने तरह हैं लेकिन इस फैक्टोरियल फोड में आपको ऐसा पोटो दिख रहा होगा कि एक लेटर दोवार रिपीट हो रहा है तो आपने टू से डिवाइट करके उस रिपीटर वारा काउंटिंग जो है उनको खटा दिया तो अब आपको है इन सब को कैलकुलेट करना तो यहां काउंटिंग को आपने कर लिया है अब आपका ओवर आल एंसर कितना है इन सब को आपको एड करना है तो आपने इन सब को एड करा रहा है तो यह नमर आपको दिख रहा होगा टूटल लग अलग गृप बने हैं इस ग्रूप के अधार पर हमने यहां पर पांच केस बना डारा एक एक करके हर केस को समझ लोग क्या हो सकता है कि इस वाले में यह थी पॉसिबल है चारों सेम तो ऐसा आप सबक्रस्थे वह इसी ग्रूप को उपने तो इसको लिखेंगे कैसे इस पूरे ग्रूप में से किसी एक को सेलेक्ट करने का तरीका तो यह तो ऐसा एक ही ग्रूप है ना जिसमें चार लेटर्स हैं तो वन तो आपको इन ही दोनों में से सलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि यह दोनों पर कोई एक लेटर कम से कम दो बार रिपीट हो पा रहा है तो आपके हाथ में चार लेटर आ चुके हैं और इस चार को अरेंज करने का किना तरीका है फैक्टोरियल फोर लेकिन इस फैक्टोरियल फोर में रिपीटिशन भी तो हो रहा है और यह चार जितने बहुत तरीके से आपको दिखेंगे इजर अरेंज होते हैं मतलब केस्टू में टोटल शिक्स वार्ड बनने वाले हैं और आते हमें केस्ट्री पर केस्ट्री में इसी तरह का एक वर्ड लिखा हुआ है। तो यहां से किसी रही एक ग्रूप को आप सेलेक्ट कर लेंगे तो टूझ सेम ऑप वन टाइप वाला क्रैकरिया पुड़ा हो जाएगा तो इस दो घुट में से किसी एक वाप्मिस तूं जब अपने तरीके से ठीक है और यह सेलेक्शन है इसमें से डोले तरह के लिटर्स बचे आपके सामने एक दो तीन चार चार किसी भी दो तो को सब्सक्राइब करने का कितना तरीका तो आपके पास अभी तोल कि इसा है जो हापको तो वाले केस का तोतल रहलू कितना है 144 इतने वर्ड बनने वाले हैं यह डिखा है तो यह क्या इसमें बिल्कुल हो सकता है इसलिए क्योंकि एक लिटर ऐसा exist कर रहा है जो कम से कम 3 वार repeat कर रहा है तो अगर आपने 3 A को हाथ में उठा लिया तो यह वही case है तो 3 A को तो आप एक ही तरीके से उठा सकते हो ना तो practically तो आपने ऐसे बोड़ा कि एक करीका लेकिन यहाँ पर selection कैसे कर सकते हो इस group में से किसी भी 3 को select करने के लिए आपको लिखना कैसे चाहिए वन group में से आपने वन को select किया है इस वन का मतलब आपने तीन alphabet को select किया क्योंकि यहां पे ही वह तीन अलफाबेट है जो repeat हो रहा है तो वन सी वन लेकिन आपको ध्यान रखना है कि इस वन में आपके हाथ में कितने सेलेक्शन आ चुके हैं तीन सेलेक्शन और अब आपको कितने लेटर और select करने हैं सिर्फ एक लेटर और वह एक लेटर इसमें से तो आप select नहीं कर सकते हैं तीन यहां से और एक यहां से तो आपने अर्रेंज कर दिया है और इस फैक्टोरियल four times के हर अरेंग्मेंट में यह जो तीन वार रिपीट हो रहा है उसको आपने फैक्टोरियल से डिवाइट कर दिया और जो आपने इसको सॉल्व गया इस इक्वल टू 16 और लास्ट केस क्या है केस पूर और चारों के चारों बिल्कुल डिपरेंट हो तो यह कितने तरीके से हो सकता है एक दो तीन चार पांट फाइव सी फोर आपके हाथ में चार लेटर आ चुके हैं तो आपने उसको औरेंज किया और यह चार लेटर चुक्की बिल्कुल डिफरेंट है तो यहां पर डिवाइट करने से कोई पाइदा है तो यह नमर आपको दिख रहा होगा पाइव इंटू 24 डैट इस 120 तो इस वाले पर दो इतने तरह के आप बना सकते हैं इस क्राइटरिया को पूरा करते हुए इस अलाहबाद वाले वर्ड में से तो 120 फ्लस 16 फ्लस 144 यह 144 में 16 एट हुआ तो है Mississippi तो इस Mississippi वाले वर्ड में SS कितनी वार रिपीट हो रहा है फुल मिलाकर चार वर ठीक है आई आई कितनी वार रिपीट हो रहा है तो यह कोशन एकली मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए है इस को बिल्कुल इसी कॉंसेट के साथ एक बार प्रैक्टिस करके देखना और यह किसका answer मैंने आपको confirmation के लिए है 176 आपको बस यह decide करना है कि वह कौन-कौन से case होंगे और किस तरीके से आप उसको arrange करके word बना पाएंगे कनपा में तो यह है आपका homebook